गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। मैं हूं आपका एजुकेटर मिस्टर Virendra Singh. सवाल यह आता है कि what is the validity of CSIR NET certificate? CSIR NET certificate की वैलिडिटी क्या है? इसके लिए जब हम बात करते हैं तो CSIR नेट जो होता है वो दो तरीके के सर्टिफिकेट्स आपको provide करता है। एक certificate जो होता है वो एलएस के लिए होता है और दूसरा certificate जो है वो किसके लिए होता है, जेआरएफ के लिए। ठीक है, एलएस मतलब लेक्चररशिप और दूसरा जो certificate है वो जेआरएफ के लिए। लेक्चररशिप से आप असिस्टेंट प्रोफेसर वगैरह बनते हैं और इसको एग्जाम देने के लिए आपके पास कोई आयु सीमा भी नहीं होती। लगभग लगभग जो है एलएस का जो मोटा मोटी बात करें तो वैलिडिटी इसके स्कोर कार्ड की जो है वो लाइफ टाइम होती है। मतलब आप एक बार एलएस कर लेंगे तो लगभग लगभग उम्र भर आप इस स्कोर कार्ड का यूज कर सकते हैं। लेकिन जो जेआरएफ की बात करें तो जेआरएफ की कैटेगरी में इसका जो स्कोर कार्ड सिर्फ दो सालों तक वैलिड है। मतलब इसको समझा जाए तो दो सालों तक वैलिड का ये मतलब है कि अगर आपने जो है CSIR के एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया, क्वालिफाई करने के बाद आपने CSIR स्कोर कार्ड को ले लिया, लेने के लिए आपको टेंथ के डॉक्यूमेंट्स, कुछ कार्ड्स, जो भी आपने अगर कैटेगरी certificate अगर अप्लाई किया है, ये सब बेसिक चीजें आपको भेजनी पड़ती है, उसके बाद आपको मिलता है। फिलहाल के लिए जब आपने कर लिया तो उस स्कोर कार्ड के बाद दो ईयर के अंदर उसका यूज करना जरूरी है। मतलब कि अगर मैंने एग्जाम्पल के तौर पे 2022 में जो है CSIR qualify किया और 22 का ही मेरे पास certificate है, तो मैं 2024 तक ही उस certificate का यूज कर सकता हूं। यूज करने का मतलब 24 तक आपको इनरोल करना है। फेलोशिप उसके बाद पांच साल मिलेगी, वो अलग बात है। बात फेलोशिप की नहीं है, बात यह है इनरोलमेंट की, कि वो स्कोर कार्ड जो है इनरोलमेंट के लिए दो साल तक वैलिड है। मतलब आपको कहीं ना कहीं उसके पहले ही जो है पीएचडी में इनरोल करके उस स्कोर कार्ड को एक्टिव कर लेना है। एक्टिव करोगे तभी फेलोशिप मिलेगी। तो ये स्कोर कार्ड एक तरीके से आपको रिचार्ज वाउचर की तरह, एक ऐसा रिचार्ज वाउचर जिसकी एक वैलिडिटी है, इतने महीने से पहले इस रिचार्ज वाउचर का यूज करना। आप ये नहीं कि रिचार्ज वाउचर खरीद लिए और जब मन चाहे तब करोगे, ऐसा नहीं है। दो साल के अंदर ही जो है उसको रिचार्ज कर लो और पांच साल तक फिर फेलोशिप मिलने वाली है। ठीक है, सो स्कोर कार्ड की जो वैलिडिटी है वो दो साल है। मतलब जब क्वालिफाई करोगे, क्वालिफाई करने के बाद जब आपको स्कोर कार्ड मिलेगा उसके दो साल से पहले तक ही कहीं ना कहीं पीएचडी में एनरोल करके उस स्कोर कार्ड को एक्टिव करा लेना है, तो आपके अकाउंट में पैसे आना शुरू हो जाएंगे। इसमें लिए कुछ डॉक्यूमेंटेशन, इंस्टीट्यूट्स एंड ऑल का काम है, वो आप फर्दर जब इंस्टीट्यूट्स में जाएंगे तो वो खुद ही बता देते हैं। बाकी दूसरी चीज कि जब फेलोशिप मिलनी शुरू हो जाएगी तो उसके बाद पांच साल तक की फेलोशिप मिलती है। वो फेलोशिप अब ट्रांसफर भी हो सकती है कुछ यूजीसी के गाइडलाइंस के अनुसार, बट हाँ ये जो है फिलहाल के लिए वैलिडिटी जो है, अगर स्कोर कार्ड की बात करें तो एलएस की वैलिडिटी लाइफ टाइम और जेआरएफ की वैलिडिटी जो है वो दो सालों तक है। ठीक है, चलिए मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.